बुद्ध की मृत्यु के चार सौ पचास वर्ष बाद उनकी शिक्षाओं को समझाने के लिए जातक कथाएं लिखी गईं। जातक का अर्थ होता है जन्म से, क्योंकि इन कथाओं में बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कहानियां बनाकर लोगों को उनकी शिक्षाओं को समझाया गया है, जिनमें बुद्ध पिछले जन्मों में अलग-अलग जानवरों और मनुष्य रूप में जन्म लेते हैं और न्याय के बारे में बताते हैं। दो सौ बीस ईस्वी पूर्व लिखी गई विष्णु शर्मा की पंचतंत्र और जातक कथाओं में समानता देखने को मिलता है, क्योंकि जातक कथाएं पंचतंत्र से ही प्रभावित हैं। इसके साथ साथ रामायण, महाभारत और अन्य हिंदुओं की धार्मिक ग्रंथों की कहानियों से भी प्रभावित हैं। इसी कारण से जातक कथाओं में बुद्ध के साथ साथ भगवान राम, भगवान ब्रह्मा और हिंदुओं में वर्णित देवताओं के राजा इंद्र के साथ साथ अन्य देवताओं का भी उल्लेख मिलता है। जातक कथाएं उस समय की अधिक प्रचलित पाली भाषा में लिखी गई थी। पाली जो कि उस समय संस्कृत का ही बिगड़ा हुआ स्वरूप थी और एक प्रकार की प्राकृत भाषा थी, जिस प्रकार आज के समय में हिंदी है। पहली शताब्दी के बाद कुछ जातक कथाएं संस्कृत में भी लिखी गई थी, जिन्हें एपोक्रिफा कहा जाता है। अब तक लगभग पाँच सौ पचास जातक कथाएं मिली हैं, जो कि सूत पिताका का हिस्सा हैं।